देखो बहुतिक राशी कितने प्रकार के होते हैं पार्ट पांच फिजिक्स नैंज का अगर पूछा जाए जन संख्यां कितने प्रकार के होते हैं जन संख्यां का आज क्या होता है मालूम है जन जोर संख्यां जन मतलब जनता और जनता की संख्यां जनता में तो महला और पुरुस दोनों तरह के बेक्ति आते हैं जी तो जन संख्यां दो तरह के होते हैं पुरुस जन संख्यां और महला जन संख्यां इसी तरह बहुतिक तो दो तरह की होते हैं आधारी या ततंत राशियां दूतत्रह Kenners चूर्फटरा हो गिए बीत्तपन्य राशियां तो इस दौनों को समझने में से पहले एक नई बात को समझो ताकि इसको समझने में कोई परिश्वाइन नहीं इना इस दोनों को भूला जाओ एक नई भ्यान दो तो गिंती की संक्षियां कहां से शुरू होती है एक से शुरू होती है शुरू होती है ना एक से ले करके अनंत तक जाती है गिंती की संक्षियां ये बात सब तो सिंपुल बात है जिसको बतला सुके है मैंत के चप्तर में सुन्ने भी एक संक्षियां है चुन्ने क तो इससे पहले ये समझो एतनी संख्याओं पर धियान दो। एक, दो, तेन, चार, पांच, छो, सात, आठ, नौ, दस, इन दस संक्षियाओं पर ध्यान दो, अब यह मालोपूरं संक्षा नहीं है, गारद समला पांच का अर्ध क्या हुआ, साध्य गारद को भी संक्षा इन संक्षाओं को छोर कर के लिखोगे, तो पता चलेगा ये 10 का निर्मान कैसे हुआ है, वो लोत कि 10 का निर्मान जो हुआ है गिंती की संक्षा का जो एक है एक और दस का किसे एक और सुननी से हैन इसी बात यगारा पध्यान दो तो यगारा जिसी संख्यां का अपना अस्थित्व है तो तंत्र है नहीं है क्यों नहीं है तो इसलिए नहीं है क्योंकि एकारा लिखने के लिए हमें दो अंकों का सहारा लेना परा एक और एक का एक और एक से जारा बनता है बनता है फिर बारा देखो एक और दो के मेल से बारा बनता है यानि बारा का भी उत्पन हुआ है बारा उत्पन हुआ है जो उत्पन होगा इसको कहेंगे ब्यूत् याद राखना घूत्पन ईंगईज डिरयब्श जिसकी उत्पत्ती जिस संख्या की उत्पत्ती किसी दूसरे संख्या के मेँ्षन से होता है उस संख्या को डिरयब्ट संख्या बोलो हम असने के लिए ये ये बोलो एक, दो, तीन, और ये पूछे सुन्य की उत्पत्ति कितने संख्यों के मेल से हुआ है, एक भी नहीं, ये अपने आप में स्वतंत्र है, स्वतंत्र है नजी, एक, इसकी उत्पत्ति किस संख्या सुई है, किसी से नहीं, ये स्वतंत्र है, इसकी उत्पत्ति नहीं हुई है, य संक्षियां कि 1234 नहीं है इसका Vermont हुआ है एक और दो से हैग जो के में में से बारा बना है इस लिए बारा का उठफ पन हुआ एक और जो से तबारा को कहेंगे निम्ट संख्यां प्री लेकिन तू देखो तो इन संख्याओं में किसी का उत्पन हुआ है अगर आठ लिखना है तो आठ को लिखने के लिए कोई दूसरे संख्या का सहयोग नहीं चाहिए एक ऐसी संख्या स्वता है जिसको इस धंग से लिखा जाता है और यह अपने आप में स्वतंत्र है लेकिन य अनंत संख्यां बना सकते हैं अनंत जैसे आठ से ही अनंत के से बनेगा तो 88 लिखोगे यह दोठो आठ लिख दिये तो यह दो आठ के मेल से उत्पन हुआ है वित्पन संख्या है क्योंकि इसको कहा जाएगा आठ नहीं बल्कि 88 कहा जाएगा इसलिए 88 स्वतंत्र नहीं है ब तो इसका मतलब संख्यां दो तरह का होता है कोई पूछे मालो 1570 लिखो 1570 तो लिखा लेकिन यह अपने अपने स्वतंत्र है नहीं है क्योंकि एक दो तीन चार एक के पांच के साथ के और छो के मेल से 1570 का जन्म हुआ है उत्पन हुआ है इसलिए इसको कहेंगे विट्पन संख्या और इसी में से कोई एक शात लो छो शात लिए स्वतंत्र है कि विए सिर्की आवाज सक्ता होती है किसी दूश्रे संख्या की नहीं इसलिए 6 को स्वतंत्र संख्यां कहेंगे लेकिन 1576 को लिखने के लिए हमें 4 तरह की संख्याओं 1, 5, 7 और 6 की आवज सकता होती है इसलिए 1576 को जीतुपन संख्यां ड्रैब संख्यां कहेंगे तो स्वतंत्र और जीतुपन का आर्थ समझा बोलो कोई confusion नहीं न तो यहीं बात है इसमें भी कुछ राशी स्वतंत्र होते हैं ध्यान से समझते जाओ नहीं समझने पर नहीं पुछोगे तो हमको लगेगा जो तो लोग already समझ रहे हो ध्यान से सुनो कुछ संख्याओं यह ऐसी है उच में फिक्स है देखो यह फिक्स है यह एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नो, दस दस ऐसी संख्याओं हैं जिन संख्याओं को लीखने के लिए किसी अन्य संख्या का सहारा नहीं लेना पड़ता है इसलिए ऐसी ही संख्याओं को स्वतंत्र या आधारी संख्याओं कहेंगे लेकिन इसका लिमिटेशन है जिनकी में दसी संख्याओं रहा है लेकिन इसके पाद कितनी ऐसी संख्याओं है प्रस्वन किया गया जिने लिखने के लिए कि हमें एक से अधिक संख्यां का सहारा लेना पड़ता है तो इसका अंसर ऐसी अनंत संख्याएं हैं है बास्तव में 126 595 में कुछ भी बोल सकते हो जो अंग से बड़ी गष्ट से लेकर के अनंत तक तो स्वतंत्र संख्याइं का सहरा लेना परता है स्वतंत्र संख्याइं नहीं है इसके आगे वित्वपन संख्याइं होगा ही नहीं इतनी बात को समझ गे अच्छी तो जिस तरह कुछ स्वतंत्र संख्यां होती है इसका लिमिटेशन है उसी तरह राशी जो दो परकार का होता है एक होता है आधहारी राशी या स्वतंत्र राशियां जैसे ये आधहार है इसको आधहार बना करके हम लोग कोई भी संख्यां अब लिख सकते हैं दो अंकों की य आधार बनाना होगा, अगर 34 लिखना है, तो 34 लिखने के लिए किन संख्याओं को आधार बनाना होगा, तो पहला होगा तीन आदूसरा होगा, चार, तीन आउर चार, डौनों को आधार बनाए, बेश माने, तब इसी दोठो संख्याओं पर, के मेल से जो उत्पन हुआ है, ज आउतिक राशी दो तरह की राशी होती है पहला स्वतंत्र राशी बोलो या आधारी आधार आधार का समझ गया ना जिसके आधार पर लिखने के लिए हमें किसी अन्य संच्छां की जरूरी आवसकता नहीं परती है उसी तरह भावतिक राशी दो तरह की दो भाग में इसको बाटा गिया है पहला आधारी या सुतंत राशियां ऐसी राशियां जिसको जिसके मांत को हम लोग ब्यक्त करेंगे तो दूसरे राशी का सहरा नहीं लेना परता है अब जैसे देखो इसको लिख रिया है परभासा मिता दे हम लोग लंबाई के लिए मीटर का परियोग करते हैं ज्यां से देखना या मालो इंच लिखेंगे या मालो सेंटी मीटर या कीलो मीटर जो लंबाई की मांप है लंबाई का जो यूनित है उसको लिखेंगे अब फिर जेखो छैत्रफल छैत्रफल की परिभासा बेस आउप ये पोइंड तू सरकिल में हम बतलाये हैं किसी भी पिंड के द्वारा घ्यरे गए जगह को उस आकिर की का यूने छेत्रफल कि बराबर होता हैं को खेत्रफल वर Hoover किसी न किसी रूप में हमे आए सब्सक्राइब फिर आर गुने आर दो मीकर गुने दो मीकर लिखन देखो तो एक लंबाई मालो एक चोराई मालो लंबाई और चोराई का गुनन फल ही बास्तब में छेतर फल होता है तो छेतर फल बराबर लंबाई गुने चोराई हां से देखते जाओ कही ध्यान दूसरे जगा बिचलित न लिए समझना मत कर ना इसी तरह हम लोग कहेंगे आयतन तो आयतन बराबर आयतन किसे कहते हैं यह बतला यहां फिर बिस चेप्टर में सब बतलाना है ऐसे परिवासा तो फिलाल आयतन बराबर होता है लंबाय गूने चोराई गुने उचाई अब देखो एक छेतर फल के लिए छेतर फल बराबर लंबाई गुने चोराई लंबाई की माप मीटर में मानलो हम लोग लेते हैं ध्यान देते जो ठीक से और छेतर फल बराबर लंबाई गुने चोराई तो लंबाई के लिए हम लोग किसका उतियों करेंगे मीटर का उतियों करेंगे भुने फिर चौराई के लिए मीटर का उतियों करेंगे तो मीटर भुने मीटर बराबर क्या होगा मीटर एस्क्वाइर एस्क्वाइर का आर्थ होता है वर्ग तो power को पहले लिखा जाता है तो square का हंदी लिखेंगे work मिटर, work मिटर होता है इसका आर्थ है लंबाई को हम लोग मिटर के रुप में लिखे हैं मिटर के लिए तुम M का परियोग करो M से मिटर तो मिटर गुने मिटर ये हो गया M square हो गया न तो यहाँ जो सिर्फ लंबाई की माप होती है मीटर, लेकिन छयत्रफल की माप होती है मीटर का परियोग को दो बार हो गया, मीटर गुने जैने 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 एक से अधिक हो गया, तो यह इसका पंद्रो की उत्पती हुई है, एक और एक, इसको एक कभी नहीं कहेंगे, बलकि इसको जारा कहेंगे, यह जारा की उत्पत्ती हुई है, तो इसी तरह लंबाई के लिए मीटर, अच्छेतर फल के लिए क्या लिखाएगा, मीटर एस्क्वाइर, यानि दोठो मीटर है, जैसे इसमें दोठो संख्या है, तो अ लंबाई गुने चोराई से, है ना, यानि मीटर गुने मीटर, मीटर एस्क्वाइर होगा, लेकिन इस लंबाई में सिर्फ मीटर है, तो इसका तो उत्पन नहीं हुआ है, यह तो देस है, आधार है, जिसके आधार पर उत्पन होगा, मीटर एस्क्वाइर, जो छेतर फल का लिखते हैं मीटर क्यूब या घौन मीटर तो अगर यह कहा जाए जिए घौन मीटर स्वतंत रहाए नहीं है क्योंकि तीन थो मीटर का गुनन फल है है ना जैसे उदाहरं दिये तीन थो एक जे जंगे तो एक सा एगारा एक सा एगारा स्वतंत रहाए नहीं है तीन एक के सहयोग से तीन एक के मिलने से एक सा एक जारा का निर्मान हुआ तो तीन मीटर को मीटर को तीन बार गुना करने से घौन मीटर या मीटर क्यों प्राफ्त होता है जो आइतन की मात होती है आइतन की मात्रक होती है आइतन को घंड मीटर में मापा जाता है तो घंड मीटर आइतन के लिए परियोग किया जाता है वर्ग मीटर छेतर फल के लिए परियोग किया जाता है लेकिन सिर्फ मीटर लंबाई के लिए परियोग किया जाता है का जन्म होने जा रहा है जैसे दू के सहयोग सी एक के सहयोग सी बहुत सारे मतलब संख्याओं का जन्म होने जा रहा है और ये जन्म जिस संख्याओं का होगा इसको कहेंगे विटपन संख्या उसी तरह लंबाई एक ऐसी राशी है जो अपने आप में स्वतंत्र है और इस लं राशियों का उत्पन होता है आधारी राशियों से उन राशियों को वित्पन राशी कहेंगे और जो राशी स्वतंत्र होता है कैसे जैसे जीरो से न तक स्वतंत्र है संख्या तो कुछ ऐसे भी राशी होते हैं जो बिल्कुल स्वतंत्र है जैसे कुछ ऐसी संख्या है जो बि फिर्मान होता है जिसे रिटपन संक्षा कहते हैं उसी परकार दो तरह की राशियां होती है एक आधारियास्वतन तर राशी जिसको व्यक्त्र करने को आधारी या स्वतंतर राशी कहेंगे जो जिसकी माप या जो राशी स्वेंग अपने आप में स्वतंतर होता है जिसके जिसकी माप को लिखने के लिए दूसरी राशी की माप का साहरा लेना परे तो इसी राशी को आधारी या स्वतंतर राशी कहेंगे लेकिन जिन राशिय निर्भर है जिन राशियों को ब्याइच्ट करने के लिए जिन राशी के पדश को विक ब्यायक्त करने के लिए हमें स्वतंतरारारा आँ तो ऐसी राशियों को धुध्पनाराय कहां करनें को想ंगे कर दो पी यह पूछ लोग ऋन है लिए पुछ हो थो शमय इसी चप्टर में है वे से मैंक में पढ़ा दिये हैं इकाई समय में तै की गई धूरी को चाल कहते हैं कहते हैं ना मानलो को इस ती समय में एस दूरी तै की एकाई समय यानि एक में इसलिए 1 समाय में S by T तो 1 समाय में कितना दूरी तैजिया तो S by T इसी दूरी को चाल कहेंगे यानि चाल बराबर S by T S का मतलब हो गया दूरी और T का मतलब क्या हो गया समाय अब इस पर ध्यान दो तो चाल कैसी राशी है ताह उपर नीचे हो अलग बात है, संक्षा उपर नीचे के रुप में होता है। इसे बात करte हो, कि चार बाता तीन प्राइब की लए है। कोई कहा रहे हाफ मैं हो, हाफ का मतलब एक बाता दूर, एक बाता दूर पिया पताश पिसा हुआ बोलो टो तो देखो स्वतंत्र राशी उपर भी है स्वतंत्र संख्या एक है न उपर भी है जो भी स्वतंत्र संख्या स्वतंत्र संख्या बटा स्वतंत्र संख्या भी तो एक संख्या है इसको लिखेंगे न, पॉइंट हाई गुरूपी लिख सकते हैं, तो कहने का आर्ज, ये चाल जो है बास्तब में, धूरी में समय से भाग दे दो, तब हमें क्या प्राप्त होता है चाल, अब ये चाल उस्वतंत रहें नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि चाल का समंध धूरी स समय से है, तो दूरी के लिए हम लोग क्या परियोग करेंगे, दूरी को माँपने के लिए दूरी तो लंबाए है, तो माल लोग कोई ट्रेन 20 किलो मीटर चला, कितने समय में, तूमाल लेते हैं, दू घंटा में, तो दू घंटा, समय के लिए घंटा का परियोग करेंगे, इसको काटेंगे दू दाहिन बीज, यानि 10 किलो मीटर उपर में है, तो किलो मीटर, भटा को हम लोग ऐसे लिखते हैं, घंटा, तो कहेंगे ट्रेन की चाल कितनी है, तो 10 किलो मीटर परती घंटा, इसका मतलब चाल के लिए हम लोग क्या परियोगती है, बोलो, किलो मीटर पर पर योग करते हैं और घंटा समय के लिए यानि लंबाई और समय दोनों को मिला करके दोनों के मेल से यह साल का यह यूनिट पाइदा होता है और जो यूनिट जिस भौतिक राशी का यूनिट मात्रक एक से अधिक स्वतंत राशी से पाइदा होता है तो ऐसे ही राशी को हम ल इसकी चर्चा हो रही है, साल का जन्म देखो तो दूरी और समय से होता है, नहीं समय का जन्म नहीं है, अपने अपने इसके सहयोग से साल का मात्रक बनेगा, जिस भावतिक राशी का मात्रक लिखने में, हमें एक से अधिक भावतिक राशी के मात्रक का सहारा लेना परे, ऐसी भावतिक राशी को, हम परिभास साम लिखा देते हैं, पहले साम, जिस भावतिक राशी के मात्रक को, यूनिट को लिखने में, जैसे चाल का यूनिट लिख इसहा में भफतेИस का है इसका फर्मुला लिख जो ओढ़ा विटीर मों के लिए हम हम लोग क्या परयोग करेंगे किलो मिटर का शी में पर योप करेंगे के लिए किलो मीटर का निकालना है चाल की माप, तो चाल की माप निकालेंगे, तो चाल का पहले तू फर्मुला लिखो, ठीक है, तो चाल का यूनित निकालना है, यूनित का हिंगी होता है मात्रक, समझाना, यानि चाल को किसमे मापते हैं, तो चाल का मात्रक निकालेंगे, तो उसका फर्मुला लि गरा जूरी का मात्रक किलो मीटर जाइते हैं मीटर लेंगे तो समय का सबसे फटा मात्रक कुण सकेंड अब इसको میतर मीटर के लिए M पर युपोर ओ और सकेंड के लिए S तो M बटा S को कैसे लिखेंगे? M बटा को लिखते हैं पर्ति इसको ऐसे लिखेंगे कहा जागा? पर्ति सकेंड तो मीटर पर्ति सकेंड तो साल का मात्रक क्या हो गया? मिटर पर्पि सकंड अब ये बत लाओ साल का मातरग जो हम लोग लिखे हैं ये स्वसंत्र लग रहा है तुम लोगों नहीं है क्योंकि मीटर है ये मीटर तो दूरी के लिए लंबाई के लिए परियोग किया जाता है बत्ड़ यानि पर्पि ये तो समाई के लिए उपर योग किया जाता है इसका आर्थ है लंबाई के मात्रक और समाई के मात्रक के सहयोग से चाल का मात्रक जनम हुआ है तो कहेंगे चाल का मात्रक जनमा हुआ है जो जन्मेगा किसी के सहयोग से एक से अधिक इकाई यूनित के सहयोग से ऐसे भावतिक राशी को हम लोग भीतुपन राशी कहेंगे जिस भावतिक राशी का मात्रक एक से अधिक राशी के मात्रक के सहयोग से बनता है तो ऐसे भावतिक राशी को वितपन राशी कहेंगे और जिस भावतिक राशी का मात्रक स्वतंत्र होता है किसी के सहयोग से नहीं बनता है तो ऐसे भावतिक राशी को आधारी या स्वतंत्र राशियां कहेंगे तो अब इसका उधारन तू लो तो जैसे हम लोग जैको A B C D में पहले क्या होता है L आता है L के बाद M आता है अतब T आता है याद रखना L M T L से हो गया L N M से हो गया Mass मतलब जरा विमान T से हो गया Time Mass and Time L M T ये तीनो आधारी या स्वतंत राशिया है जैसे ये Length के लिए हम लोग मीटर का परियोग किये मीटर अपने आप में स्वतंत्र है लेकिन मीटर गुने मीटर वर्ग मीटर स्वतंत्र नहीं है इसमें 2-3 मीटर का खेल है है ना फिर आधाव L Length का हो गया M M Mass मास का आर्थ हो गया द्रभीमान इसको ग्यक्त करते हैं ग्राम में ग्यक्त करते हैं ना किलो ग्राम में इसी तरह ये सब बिल्कुल स्वतंत्र है अग कोगे इसे कैसे जन्म होगा विटपन राशी का तो ये तो अभी बतलाना मांकी है फिल्हाल दोनों चीज क्या है एक स्वतंत्र होता है एक का जन्म होता है प्रभासा लिख दिये हैं वे राशियां विटपन राशियां कहलाती हैं इन्हें ब्यक्त करने के लिए आधारी अर्था स्वतंत्र राशियों का सहरा लिया जाता है ब्यक्त करने के लिए मतलब लिखने के लिए बोलने के लिए है ना या ये लाइन हमेशा याद रह जाएगा जिन राशियों के मात्रक को लिखने के लिए आधारी या स्वतंतर राशियों के मात्रक का सहरा लिया जाता है ऐसी राशियों को विटपन राशियां कहा जाता है जिन राशियों करते हैं कोई कंफीजन तो नहीं होगा अब उदाहरन में देखो छेतरफल आयतन चाल बेग तवरान धनातु बिदुधारा यह सब आगे बाला चप्टार में समझते जाओगे इन भौतिक रासियों के मात्रकों लिखोगे तो आधारी रासि के मात्रकों का सहयोग लेना ही परेगा इस लिए यह सब जो है दुट्पन रासियां है समझ गया अगले पार्ट में कितने अधारी रासियां है भौत्पन रासि के बारे में कुछ उदाहरन परेसे निकालेंगे इस सब का मात्रक इस सब के बारें में बत्लेंगे